अगर आपकी कार बाइक या स्कूटी के Bolt Slip हो जाए, Bolt Slip होने का कहने का मतलब है या तो जो Bolt होते हैं उनकी जो थ्रेड्स होते हैं वो घिस जाएँ, या फिर जहाँ पर उनको फिक्स किया जाता है, मतलब जहाँ पर उनको कसा जाता है, चाहे वो किसी को नट में नट को वेल्ड कर दिया जाता है कई बार, या फिर कई बार किसी ब्लॉक पर उसको Tight किया जाता है, वहाँ अगर थ्रेड्स होते हैं वो ख़राब हो जाएँ और आपका जो Bolt हो वो अच्छे से Tight नहीं हो रहा हो, तो आप उसको किस तरीके से फ़िक्स कर सकते हैं, मतलब एक टेम्परेली फ़िक्स कर सकते हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन उससे पहले एक चीज़ आपको बता दूँ कि अगर आपको किसी इंपॉर्टेंट जगह जहाँ पर सिंगल Bolt ही काम में लाया जा रहा हो वहाँ पर ये चीज़ मत करना, क्योंकि उस पर बहुत ज़्यादा लोड होता है। लेकिन ऐसी जगह जहाँ पर तीन चार Bolt एक साथ हो और वो आपको सिर्फ एक सपोर्ट के लिए उस Bolt को वहाँ पर लगाना हो, आप उसका परमानेंटली सोल्यूशन नहीं चाहते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर आप उसको किस तरीके से उसको फिक्स कर पाएँ अगर वो पूरा ही थ्रेड आउट हो गया और बिल्कुल ही Tight नहीं हो पा रहा हो तो। तो जैसे स्कूटी में ना यहाँ पर का जो Bolt होता है ये Slip हो जा रहा है, वैसे इसमें दो Bolt सपोर्ट के लिए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है अगर इसको टेम्परेरी मैं यूज़ भी कर लूँ तो। लेकिन हाँ, अगर ये सिंगल Bolt होता तो मैं इसको इस तरीके से यूज़ नहीं करता, इसको तो फिर परमानेंट सोल्यूशन ही करता। तो फिलहाल के लिए इसमें अगर आपको टेम्परेरी कोई सोल्यूशन करना हो, ठीक है, तो वो आप किस तरीके से कर सकते हैं वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। दो एक दो चीज़ें होती हैं जिससे आप बिल्कुल फ्री में ये सारी चीज़ें कर पाएँ, ठीक है, आसानी से अवेलेबल होती है। पहली चीज़ होती है वायर और दूसरा होता है स्टील वूल। तो पहले हम ट्राई करेंगे वायर को। तरीके और भी हैं लेकिन ये बहुत आसान से हैं, ठीक है, जैसे कि कोई धागा लपेट देना या फिर स्टील वूल को Bolt पे लपेट देना, बट उसके अलावा भी कुछ तरीके हैं, ठीक है। तो फिलहाल आपको क्या करना है, जो वायर होती है ना उसको कट कर लेना है, उतना लॉन्ग कट करना है जितने की आपको रिक्वायर्ड हो। जैसे कि ये Bolt से इसको मेजर कर लेते हैं, Bolt इतना लंबा है तो इतना ही लंबा ना आपको इस वायर को भी कट करना है। छोटा करेंगे तो वो पूरा अंदर चले जाएगा, तो Bolt फिर वो थ्रेड को पकड़ नहीं पाएगा, ठीक है। तो इसको Bolt के अकॉर्डिंग मेजर करके उतना ही कट कर लेना है, ठीक है। तो पहले ना पूरी वायर को कट कर लेते हैं, इस तरीके से वायर कट हो जाएगी। उसके बाद क्या करना है, वायर को छील लेना है, मतलब स्ट्रिप कर लेना है पूरी यहाँ पर से, उसके अंदर, ठीक है, जो उसके बाहर से जो इंसुलेशन लगा है रबर का वो भी पूरा आपको हटा लेना है, ठीक है, क्योंकि उसका निकाल के ही काम होगा जो भी होगा, ठीक है। तो इसको निकाल लेते हैं। इसको निकालने के बाद आपको पूरी वायर को अच्छे से लपेट लेना है, ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद क्या करना है, जहाँ पर आपको Bolt को Tight करना है वहाँ पर इस वायर को इंसर्ट करना है। देखिए अभी सिंगल वायर का यूज़ कर रहा हूँ, अगर इसमें नहीं मिलेगा ठीक है तो और भी यूज़ करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल ये वाला ट्राई कर लेते हैं। फिर आपको क्या करना है, इस Bolt को यहाँ पर Tight करने की कोशिश करनी है। तो देखिए पहले के कंपेरिजन में Tight हो रहा है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं हो रहा है। हाँ, इसकी जगह अगर छोटा Bolt होता है, जैसे दस एम एम का है, अगर हम पे आठ एम एम का या फिर उससे छोटा Bolt होता तो ईजिली इसको होल्ड कर लेता, बट यहाँ पर ये इतना परफेक्टली नहीं कर पा रहा है, बट कर रहा है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, सेम जो वायर हम यूज़ कर रहे थे ना उसके दो तीन पार्ट हमें काट लेने हैं। लाइक मैं यहाँ पर तीन पार्ट्स का यूज़ कर रहा हूँ, पहले मेरे पास ये ऑलरेडी कटा हुआ है, ठीक है। इसको नहीं भी यूज़ कर सकते हैं अगर वो ज़्यादा ख़राब हो जाए, क्योंकि सिंगल टाइम ही यूज़ के लिए रहता है, ठीक है। तो पहला वाला पार्ट हमने इंसर्ट कर लेना है। पहला इंसर्ट करने के बाद उसके अगल बगल एक दो पार्ट्स को और इंसर्ट करना है, जो जो हमने काटे थे उनको अच्छे से मोड़ लेना है आपको, ठीक है। उनको मोड़ कर आपको फिर क्या करना है, फिर यहाँ पर Bolt आपको इंसर्ट करना है। ईजीली नहीं जाएगा, थोड़ा उसको हीट करना है हल्के हल्के, उसके बाद उसको Tight करने की कोशिश करना है। तो देखिए यहाँ पर मैं इसको पहले अच्छे से Tight कर लेता हूँ।
चीज़ मैं आपके साथ पहले शेयर करता हूँ, अगर आप टॉर्क रिंच के हिसाब से अगर इसको Tight करने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं होगा, क्योंकि ना एक टेम्प्रेरी फिक्स है, अगर आप इसको परमानेंट सोल्यूशन नहीं चाहते हैं। फिलहाल इसको मैं अच्छे से Tight करके भी आपको दिखा देता हूँ सॉकेट से, ठीक है। तो देखिए पहले के कंपेरिजन में बिल्कुल फ्री था, लेकिन अभी अच्छा खासा Tight हो रहा है, इतना Tight हो रहा है कि इसको अच्छे से होल्ड कर ले। तो देखिए अगर आप करना चाहते हैं ना तो ये आपके लिए परमानेंटली आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कभी भी खोलेंगे दोबारा से आपको इसी तरीके से करना पड़ेगा। तो जैसे मैं आपको बोला था एक से ज़्यादा अगर Bolt हो तो वहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अच्छा खासा होल्ड कर लिया मैंने इसको, अच्छा खासा मतलब ये अच्छा खासा इसको होल्ड कर रहा है ना, अच्छा खासा मैंने इसको Tight कर लिया, ठीक हो गया। तो इसके, इसको खोल लेता हूँ। इसके बाद इसमें यूज़ करेंगे हम स्टील वूल का, ठीक है। देखिए खोलने में भी इसको पता चल रहा है कि किस तरीके से इसने इसको अच्छे से होल्ड किया। बाकी वायर जो है सारी अंदर चले गई, इसको निकाल के साइड कर लेते हैं। तो अब ट्राई करते हैं इसमें स्टील वूल का। देखिए स्टील वूल ट्राई करने के बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, या तो आप उसको जो Bolt होता है उसके थ्रेड में लपेट दीजिए, बट स्टील वूल इतना ज़्यादा घूम घूम जाता है ना, इसको आसानी से इंसर्ट करना पॉसिबल रहता नहीं है। तो यहाँ पर क्या करना है, इस स्टील वूल को इसके अंदर हमें इंसर्ट करने की कोशिश करनी है। देखिए किसी भी तरीके से जाना चाहिए। मेनली जो फोकस, जो मेन जो इसका काम होता है ना, वो यही होता है कि अंदर जाके थोड़ा बहुत थ्रेड जो Bolt के लिए बना पाए, ठीक है। इसको आप किस तरीके से भी डाल सकते हैं, सिंगल सिंगल पीस में भी डाल सकते हैं, या सारा जो स्टील वूल का एक तो सारा स्टील वूल को भी आप एक साथ अंदर डाल सकते हैं। मेन होता है जैसे मैंने आपको बोला कि जो Bolt है वो थ्रेड किसी तरीके से पकड़ ले और ज़्यादा Slip ना हो पाए, ठीक है। तो इसको मैं इस तरीके से मैं इंसर्ट कर लेता हूँ। जो स्टील वूल है उसके बीच में से मैं Bolt को डालूंगा। ज़्यादा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कम कम भी डाल सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, ठीक है। और Bolt पे डिपेंड करता है कितना बड़ा वो Bolt है, ठीक है। अब इसको करते हैं Tight करने की कोशिश, ठीक है। तो होल्ड तो ये भी यहाँ पर अच्छा कर रहा है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं कर रहा है जितना कि जो इससे पहले वाला तरीका हमने यूज़ किया, जिसमें हमने यूज़ किया था इलेक्ट्रिक वायर्स का। देखिए Tight ये भी अच्छे से कर रहा है, जो पहले के कंपेरिजन में बिल्कुल Slip था ना Bolt, उतना नहीं हो रहा है, अच्छे से इस, अच्छे से इसको होल्ड कर ले रहा है, बट इलेक्ट्रिक वायर के कंपेरिजन जितना नहीं कर रहा है। तो अगर आप तो ठीक है, अगर आपको इस तरीके से करना है तो आप जो इलेक्ट्रिक वायर वाला है ना वो आप अच्छे से कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको आपको Tight करके दिखा देता हूँ। अगर मैं इसको इससे ज़्यादा Tight करूँगा तो ये, ये फिर Slip हो जाएगा। तो इतना ही इसके लिए काफ़ी है, मतलब इससे ज़्यादा इसकी लिमिट नहीं है। हाँ, अगर हम और ज़्यादा स्टील वूल इसमें यूज़ करते तो शायद ये और ज़्यादा इसको होल्ड कर लेता। लेकिन हाँ, अगर आपको छोटे Bolt यूज़ करने जैसे कि आठ एम एम का, उससे छोटे, या फिर कोई स्क्रूज़ में को आपको Tight, या फिर किसी स्क्रू को आपको Tight करना है तो वहाँ पर स्क्रू जो स्टील वूल है ना एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। लेकिन बड़े Bolt में इससे बेहतर यहाँ पर वायर है, ठीक है। तो अब आ जाते हैं फाइनल कंक्लूजन पर। तो दोनों ही चीज़ें मैंने आपको यूज़ करके दिखा दी। इसके अलावा आप धागे का भी यूज़ कर सकते हैं और भी चीज़ें यूज़ में आ सकते हैं, लेकिन ये है ना किसी आसानी से मिलने वाली और फ्री में होने वाला काम क्या हो सकता है, उसमें ये था। तो अगर छोटे स्क्रूज़ हो वहाँ आप स्टील वूल का यूज़ कर सकते हैं, वो उनको होल्ड कर लेगा काफ़ी अच्छे से। लेकिन अगर बड़े Bolt हों वहाँ पर आप वायर को, जो मैंने जैसे वायर को हमने पीसेस में कट कर लिया था फिर डाला था ना, तो वो एक मुझे बढ़िया लगा। उसमें अच्छा खासा अमाउंट में आप उसको Tight कर पा रहे थे, ठीक है। तो ज़्यादा ज़्यादा वायर से आप उसको उसके अंदर इंसर्ट कर लेंगे, उसको Tight कर लेंगे, तो मतलब एक परमानेंट सोल्यूशन आपके लिए रहेगा तब तक जब तक आप उस Bolt को दोबारा खोल नहीं लेते हैं। तो I hope ये Video कुछ आपको अच्छी लगी हो। मिलते हैं नेक्स्ट Video में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।